ऑलराइट गाइस, तो यार पिछली वीडियो में हमने जो है कंप्लीट अपना प्रोजेक्ट बनाना सीख लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लॉगआउट पे वर्क करेंगे और एग्जिट पे वर्क करेंगे, ठीक है। और उससे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये जो हमारे प्रोजेक्ट का लॉगिन पेज है ये हम देखेंगे कैसे बनाएगा, और यहाँ पर हम जो है Register बटन पे भी वर्क करेंगे, मतलब Register का भी पेज जो है कंप्लीट हम सीखेंगे। तो मैंने क्या किया हुआ है फ्रेंड, ये जो लॉगिन और Register पेज है और ये फॉरगेट पासवर्ड वाली सारी फंक्शंस हैं, इसके लिए कंप्लीट अलग से ट्यूटोरियल बनाया हुआ है और अपने चैनल पर ऑलरेडी मैंने अपलोड करके रखा हुआ है। अगर मैं आपको अपने चैनल के Playlist में जाके दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने जो है एक Playlist बनाई हुई है G U I login system in Python with beautiful image icons and animation. इसके अंदर मैंने जो है, अगर आप नीचे स्क्रॉल करके देखेंगे इस Playlist के अंदर मैंने बहुत सारे जो है लॉगिन सिस्टम बना के रखे हुए हैं। तो यहाँ पर मैं भी क्या करूँगा, अपने प्रोजेक्ट के लिए एक मैंने जो ऑलरेडी बना के रखा था how to make registration and login system with database in Python Tkinter module, तो ये जो है मैंने कंप्लीट ट्यूटोरियल अपलोड किया हुआ है। और मैं क्या करूँगा, अपने प्रोजेक्ट में इसी जो है लॉगिन और Register और फॉरगेट पासवर्ड वाले फंक्शन को यूज़ करूँगा, मतलब मैं इसी कंप्लीट प्रोजेक्ट को यूज़ करूँगा। तो आप क्या करेंगे, सिंपल मेरे Playlist में जाकर इस प्रोजेक्ट के जो लॉगिन और Register पेज को बना लेंगे। फ्रेंड इसका लिंक जो है मैं आपको आई बटन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पर जाएंगे और इस वीडियो को Follow करके अपने लॉगिन और Register पेज को बना लेंगे। देन हम जो है इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे और अपने इस प्रोजेक्ट के साथ ऐड ऑन करेंगे। तो गाइज मैं समझता हूँ आपने जो है लॉगिन विद database वाला जो प्रोजेक्ट है ये कंप्लीट बना लिया होगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो फाइलों को कॉपी करेंगे। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लॉगिन के पेज को कॉपी करूँगा और Register पेज को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर मैं इसकी इमेजेस को भी गेट करूँगा, ठीक है। मैं कंट्रोल सी करके अपने आर एम एस फोल्डर में चला जाऊँगा जहाँ पे मेरे ये प्रेजेंट वाला जो प्रोजेक्ट है वो वर्क कर रहा है। तो गाइज़ यहाँ पर आके मैं क्या करूँगा, सिंपल अपने जो प्रोजेक्ट है उसको मैं कर दूँगा यहाँ पे पेस्ट, और पेस्ट करने पे हमारे पास यहाँ पे लॉगिन आ गई है, Register का पेज आ गया और यहाँ पर इमेजेस आ गई हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आर एम एस में जाके यहाँ पे सबसे पहले जो है Register पेज को ओपन करूँगा अपने विजुअल्स एडिटर में। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे हमने जो है, अगर आपने प्रोजेक्ट बनाया होगा तो वो सारा प्रोजेक्ट जो है हम माई एस क्यू एल यूज़ कर रहे थे, बट अभी जो हमारा करंट प्रोजेक्ट है वो हमारे sqlite3 पे वर्क कर रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये सारा जो प्रोजेक्ट है sqlite3 में कन्वर्ट करेंगे। बट उससे पहले मैं क्या करूँगा, ये जो एम्प्लॉय वाला जो यहाँ पर हमने database बनाया होगा इसमें, तो हम क्या करेंगे, उस database को यहाँ पर क्रिएट डी बी फंक्शन में बनाएंगे। तो मैं क्या करूँगा, सबसे नीचे जाऊँगा, यहाँ पर आप देखेंगे मैं आ रहा हूँ अपने Register डेटा फंक्शन में और यहाँ पर मैं इंसर्ट इनटू एम्प्लॉय में जा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ से मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा इसको कंट्रोल यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, जितने मुझे फील्ड्स यहाँ पे डिफाइन है उन फील्ड्स को मैं मतलब कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी से कॉपी करता हूँ और चले जाता हूँ अपने क्रिएट डी बी फोल्डर में। यहाँ पे मैं आऊँगा और यहाँ पर मैं नीचे एंटर करके यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूँगा। देन मैं यहाँ पर इसको मैं दोबारा से कॉपी करूँगा और यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा जो है एग्जिट एग्जिट रिजल्ट ना होकर ये हो जाएगा एम्प्लॉय, क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊं, अगर हम यहाँ पे जाके देखें तो Register वाला पेज जो है यहाँ पे एम्प्लॉय है, ठीक है, इसमें टेबल एम्प्लॉय है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी टेबल का नेम एम्प्लॉय रखेंगे और देन यहाँ पर हम जो है इसको कर देंगे ई आई डी, ठीक है, ई आई डी कर देंगे आर आई डी की जगह, और यहाँ पर ये सारा जो है कंप्लीट इसको कंट्रोल एक्स कर दूंगा मैं।
और यहाँ पे ऑटो इंक्रीमेंट इसको रहने देंगे। देन हम इस कोमा के बाद यहाँ पे जाएंगे एंड में और यहाँ पर हम जो है इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद मैं क्या करूँगा, एफ नेम को स्पेस देके इसको टेक्स्ट डिफाइन कर दूंगा। मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपल एक न्यू टेबल बना रहा हूँ एम्प्लॉय की। यहाँ पे भी मैं टेक्स्ट कर दूंगा, देन हम यहाँ पे भी टेक्स्ट कर देंगे, ओके, और यहाँ पर भी हम टेक्स्ट कर देंगे, क्वेश्चन में भी हम टेक्स्ट करेंगे और हम आंसर में भी टेक्स्ट कर देंगे। देन यहाँ पर भी हम टेक्स्ट कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे टेबल बना लिया एम्प्लॉय वाला। अब हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को रन करेंगे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल Python कर दूंगा और कर दूंगा इस फाइल को रन। तो ये देखिए हमें किसी भी तरह का एरर नहीं आया। मैं करता हूँ एक बार दोबारा ऊपर इसको थोड़ा सा, ताकि हमें एरर अगर आए तो दिख जाए। तो यहाँ पे हमें किसी भी तरह का एरर नहीं आया। अब हम चल जाते हैं अपने यहाँ पर Register वाली फाइल में, ठीक है। तो Register फाइल में जाएंगे यहाँ पर। अब आप देखिए हमने जो भी यहाँ पे क्वेरीज लगाई थी वहाँ पे हम परसेंट एस ही यूज़ करते थे। अगर मैं आपको यहाँ पर भी दिखाऊँ तो यहाँ पे भी हम परसेंट एस यूज़ करते थे। बट अब मैं क्या करूँगा, उससे पहले मैं सबसे टॉप पे जाऊँगा, सबसे पहले मैं टॉप पे जाऊँगा, यहाँ पर मैं इसको कमेंट कर दूँगा और यहाँ पर मैं कर दूँगा इंपोर्ट sqlite, sqlite3 करूँगा और यहाँ पर मैं इसके कनेक्शन पार्ट में जाऊँगा। मैं सबसे पहले नीचे अब जाऊँगा और नीचे जाके ये जो कनेक्शन है, ये जो कनेक्शन है यहाँ पर रहते हुए फिर मैं यहाँ पे जाऊँगा किसी भी एक फंक्शन में। मान लीजिए मैं क्रिएट डीबी में जाता हूँ, इसके कनेक्शन को पार्ट को मैं कॉपी करूँगा और Register में आऊँगा और यहाँ पे इस कनेक्शन को, कंप्लीट कनेक्शन को सिलेक्ट करूँगा और कंट्रोल एच दबाऊँगा और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और इससे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे रिप्लेस कर दूंगा। जहाँ पर भी मेरी ये कनेक्शन बनी होगी वहाँ पे ये रिप्लेस हो जाएगी। तो Register में सिर्फ मेरी एक ही जगह कनेक्शन बनी है तो यहीं पे रिप्लेस हो रही है। अब मैं क्या करूँगा, ये जो परसेंट एस है इसको भी मैं रिप्लेस करूँगा। मैं कंट्रोल एच दबाऊंगा और यहाँ पे इस क्वेश्चन मार्क से रिप्लेस करूँगा। तो जहाँ जहाँ पे मेरी परसेंट एस होगी वहाँ वहाँ मेरी जो है ये रिप्लेस होती जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको पता होगा अगर हम MySQL use करते थे तो अगर सिंगल क्वेरी है उसको सर्च करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, टपल में पास करके कोमा भी देंगे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सिंपल कोमा दे दूंगा, दैट्स इट. और अब अगर मैं इसको रन भी करूँ ना तो ये कोड बिल्कुल परफेक्ट वर्क करेगा। तो हम क्या करते हैं, हम इस Register वाले फंक्शन को सिंपल रन करते हैं। मैं क्या करूँगा, सिंपल जाऊँगा Python और लिखूँगा Register और इसको करूँगा रन। तो ये देखिए हमारा कोड जो है बिल्कुल अच्छे से रन कर रहा है, हमें किसी भी तरह का एरर नहीं आया और ना ही वो एरर आया कि मान लीजिए मैंने जो है अभी तक XAMPP सर्वर अपना नहीं रन किया तो उसका भी नहीं एरर आया कि आपने जो है XAMPP सर्वर नहीं रन किया और आपका डेटाबेस नहीं इंसर्ट हो सकता। तो लेट मी चेक, हम जो है यहाँ पे करते हैं, फॉर एग्जांपल मैं करता हूँ एडमिन और यहाँ पे मैं लास्ट नेम ब्लैंक छोड़ता हूँ, नंबर मैं रख देता हूँ कुछ भी, ईमेल रख देता हूँ admin at the rate Gmail dot com. Okay, security question हम कर लेते हैं, pattern name X Y Z one two three one two three और यहाँ पर हम I agree करते हैं और Register करते हैं। तो ये देखिए यार Register सक्सेसफुल, इट मीन्स हमारा जो है डेटाबेस बन गया है और हमारी जो है XAMPP सर्वर की जो हमें थर्ड इंस्टॉल करनी पड़ती थी वो भी नहीं हमें यूज़ मतलब हुई रिक्वायरमेंट। तो हमने जो है डेटाबेस बना लिया। अब हम चाहते हैं कि यार साइन इन पे भी हम वर्क करें। तो साइन इन के लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे जाऊँगा दोबारा से अपने इस प्रोजेक्ट में और यहाँ पर ये जो Login वाला पेज है ना उसको भी मैं ओपन करूँगा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो हमने ये माई इसको इसको मैं कर लेता हूँ हाइड। यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोबारा Register में जाएंगे और यहाँ पर हम टॉप पे जाकर ये जो है इंपोर्ट, इसको कंट्रोल सी करके यहाँ पे सिंपल Login में पेस्ट कर देंगे। I guess मुझे यहाँ पे लिख लेना चाहिए था, तो मैं इसको यार ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, दोबारा से इसके कनेक्शन जहाँ जहाँ हमने ये कनेक्शंस बनाए होंगे इसमें वो भी हम रिप्लेस करेंगे। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल क्रिएट डीबी में जाऊँगा, कंट्रोल सी करूँगा कनेक्शन को, Login में जाएंगे हम और यहाँ पे कंट्रोल, यहाँ पे कंट्रोल एच करेंगे, then यहाँ पे कंट्रोल we और हम कर देंगे पेस्ट, ठीक है। इस तरीके से हमारा जो है ये पूरा कंप्लीट कनेक्शन जो है चेंज हो जाएगा। Then अब हम क्या करेंगे, हमारा टेबल जो है बिल्कुल एज it is रहेगा। अब हम ये जो परसेंट एस है हम इसको कंट्रोल एच से क्वेश्चन मार्क के साथ रिप्लेस करेंगे। तो जहाँ जहाँ परसेंट एस है हमारा वहाँ वहाँ रिप्लेस हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखिए जहाँ जहाँ पर है वहाँ वहाँ रिप्लेस हो गया। अब यहाँ पर जो है हमारा फॉरगेट पासवर्ड में, यहाँ पे आप देखिए फॉरगेट पासवर्ड वाला जो फंक्शन था उसके अंदर वहाँ पर सिंगल जो है एम्प्लॉय जो है ईमेल से हम फैच कर रहे थे। तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी अगर आपने सिंगल ये यूज़ किया है वहाँ पे आपको ये टप्पल में पास करके इसको कोमा देना पड़ेगा, नहीं तो ये आपको एक एरर दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ऐसे कर देंगे, तो जिससे अब हमारा कोड जो है बिल्कुल परफेक्ट वर्क करेगा। तो अगर मैं देख लेता हूँ तो यहाँ पर ये कह रहा है इंपोर्ट स्टूडेंट मैनेजमेंट, ओके। तो ये जो है हमने उस वक्त क्या किया था, अगर Login हो जाता है तो इंपोर्ट कर देता है ये वाला फंक्शन। तो हम क्या करेंगे, अब ये सारी जो है रीडायरेक्शंस जो हैं उसमें की थी, यहाँ पर जो है रीडायरेक्शंस थोड़ी चेंज होंगी, क्योंकि यार उस समय जो है बहुत जने लोगों का जो एरर आ रहा था कि एक बार कोड उनका रीडायरेक्ट होता था बट सेकंड टाइम में जो है उनका कोड रीडायरेक्ट नहीं होता था, तो वो भी जो है हम उसका भी सोल्यूशन यहाँ पे सॉर्ट आउट करेंगे। तो मैं चला जाता हूँ सबसे पहले अब अपने डैशबोर्ड में, डैशबोर्ड में आऊँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लॉगआउट वाला फंक्शन लिखूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिंपल डेफ करूँगा लॉगआउट, ओके, और यहाँ पे मैं सेल्फ पास करूँगा। यहाँ पर मैं ओपी करूँगा, ओपी इक्वल टू, यहाँ पर मैं करूँगा मैसेज बॉक्स। तो मैसेज बॉक्स मैंने I guess import नहीं किया था, तो यहाँ पे ऑटो इंपोर्ट हो गया था, तो इसको मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, फ्रॉम टीकिंटर इंपोर्ट करता हूँ मैसेज बॉक्स को, और मैं नीचे जाता हूँ सबसे एंड में। यहाँ पे हम क्या करते हैं, message box dot ask yes and no, then हम करते हैं confirm do you really want to log out, और ये हो जाएगा पेरेंट सेल्फ रूट का। Then हम क्या करेंगे, if O P equal to true, फिर ट्रंक ना हो कि ये हो जाएगा ट्रू, और I guess मैंने कुछ ऊपर इंपोर्ट भी कर दिया था तो उसको भी हम डिलीट कर देते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड, ये जो है मैथ इंपोर्ट हो गया था, इसको हम कर देते हैं डिलीट और जाते हैं नीचे। और अब हम देखते हैं अगर ट्रू हुआ तो आप क्या करो, आप क्या करोगे, आप टॉप पे जाओगे, यहाँ पे आप एक और चीज़ इंपोर्ट करोगे, आप इंपोर्ट करोगे O S, O S module को इंपोर्ट करोगे, नीचे जाओगे, यहाँ पे आप लिखोगे सेल्फ डॉट रूट डॉट यहाँ पे आप कर दोगे डिस्ट्रॉय, जिससे क्या करेगा, ये जो इसकी पेरेंट है, मेन जो रूट है, मतलब अगर मैं आपको ऊपर टॉप पे दिखाऊं, यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट बन रही है रूट, ये रूट कहाँ की आ रही है, ये रूट आ रही है हमारे टीके का ऑब्जेक्ट। यहाँ पे आप नीचे देखिए टीके का ऑब्जेक्ट। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको हम जो है डिलीट कर रहे हैं, मतलब डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, ओ एस डॉट यहाँ पे हम करेंगे, हम करेंगे सिस्टम, सिस्टम में हम क्या करेंगे, कमांड देंगे। अब कमांड मैं दूंगा Python. अब मैं क्या रन करना चाहता हूँ, अगर लॉग आउट हो तो मैं चाहता हूँ मेरी जो लॉगिन की फ़ाइल है ना, जो मेरी लॉगिन की फ़ाइल है वो रन हो जाए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लॉगिन डॉट पी वाई कर दूंगा, जिससे क्या होगा कि मेरी लॉगिन की फ़ाइल यहाँ पे रन हो जाएगी। ये एक तरह के ओ एस ऑपरेटिंग सिस्टम के में अगर हमने जो कमांड देनी है Python से रन करने वाली, वो हम दे रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं ऐसे लिखूंगा तो ये क्या करेगा, सिंपल हमें लॉगिन पे रिडायरेक्ट कर देगा और हमारी ये जो मेन डैशबोर्ड है वो डिलीट कर देगा, ठीक है। इसी तरीके से मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एग्जिट को भी फंक्शन बनाऊँगा। मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसको कर दूँगा लॉगआउट की जगह एग्जिट, और इसको अंडरस्कोर दे देता हूँ क्योंकि एग्जिट ऑलरेडी एक फंक्शन है। यहाँ पे मैं ओ एस डिस्ट्रॉय कर दूंगा और इस बार ये जो है यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम कर देंगे लॉगआउट की जगह इसको कर देंगे एग्जिट। और अब हम क्या करेंगे, इन फंक्शंस को कॉल करेंगे। इन फंक्शंस को हम अपने बटन लॉगआउट पे और बटन एग्जिट पे कॉल करेंगे। हम यहाँ पे जाएंगे, हम करेंगे कमांड सेल्फ डॉट, यहाँ पे हो जाएगा लॉगआउट, ठीक है। देन यहाँ पर हम क्या करेंगे, कमांड सेल्फ डॉट एग्जिट, ठीक है। इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे लॉगआउट फंक्शन पे बटन पे लॉगआउट कर लिया और एग्जिट पे एग्जिट कर लिया। अब अगर मैं इसको रन करूँ, मैं मान लीजिए Python डैशबोर्ड को रन करता हूँ, मैं जाता हूँ लॉगआउट पे क्लिक करूँ तो ये कह रहा है do you really want to, मैं अभी करता हूँ नो, एग्जिट पे मैं करता हूँ नो, तो नहीं हुआ। अब अगर मैं लॉगआउट पे क्लिक करूँ, ये देखिए ये क्लोज़ हुआ और यहाँ पर हमारी जो है लॉगआउट वाली फंक्शन आ गई, मतलब लॉगिन वाली फंक्शन आ गई लॉगआउट से। और अब अगर मैं इसको क्लोज़ कर दूँ और अब मैं दोबारा इस पर डैशबोर्ड पे जाता हूँ और अब अगर मैं एग्जिट करूँ, येस कर देता हूँ, तो ये देखिए हमारा जो है प्रोग्राम एग्जिट हो गया, ठीक है। इस तरीके से हमारी जो है रीडायरेक्शन हो गई है। ये तो हुआ यार कि हमारे डैशबोर्ड पे हम कैसे रीडायरेक्शन होंगे। अब हम क्या करेंगे, अपने लॉगिन पेज में जाएंगे और सिमिलर यही चीज़ परफॉर्म करेंगे। हम सबसे टॉप पे जाएंगे, इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट करेंगे ओ एस मॉड्यूल को, फिर हम नीचे जाएंगे और जहाँ पर भी हमारा ये लॉगिन का फंक्शन होगा, हम जाते हैं लॉगिन में। ये देखिए जहाँ पर हम ये लॉगिन कर रहे हैं हमारी डेटा को वैलिड जो है मतलब डिटेल्स मिल जा रही हैं। और यहाँ पर हम जो है रूट डिस्ट्रॉय करके यहाँ पर हम क्या करेंगे, ओ एस डॉट सिस्टम कर देंगे और यहाँ पर हम कमांड लिख देंगे Python. और जब अगर करेक्ट हो तो लॉगिन करने के बाद वो कौन सी फाइल खोले, ये खोल दे डैश बोर्ड डॉट पी वाई, ठीक है।
अब ये कोड जो है आप जितनी मर्जी बार लॉगिन करके मतलब लॉगिन लॉगआउट कीजिए, बार बार आप चाहे लॉगआउट भी करेंगे ना तो भी आपका ये जो है एरर नहीं आएगा। क्योंकि पुरानी वीडियो में क्या हो रहा था कि बार बार अगर हम दो से तीन बार परफॉर्म करते तो हमारा जो है कोड एग्जिट हो जा रहा था, हमारा आगे परफॉर्म नहीं हो रहा था। तो ये बहुत सारे लोगों का जो है डाउट आ रहा था। तो इस तरीके से आप जो है उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने जो है डैशबोर्ड को लॉगिन कर लिया, ठीक है, वेलकम कर लेंगे। वेलकम के साथ यहाँ पर मैं कर दूंगा आपका नेम। तो नेम कहाँ से आएगा, मैं यहाँ पे कर, करूँगा एफ स्ट्रिंग पास करूँगा। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो आप रो देख रहे हो, या फिर हम सिंपल वेलकम ही कर लेते हैं, नहीं तो हम क्या करेंगे सिंपल ये जो ईमेल आ रही है ईमेल को हम ले लेते हैं। हम क्या कर लेते हैं self dot T X T, यहाँ पर हम कर लेते हैं ईमेल, जो हम ये ईमेल ले रहे हैं यहाँ पे, इसी को हम गेट कर लेते हैं डॉट गेट, ठीक है। और इस तरीके से हमारे पास जो है ईमेल आ जाएगी, तो हम कह देंगे वेलकम दिस ईमेल, और यहाँ पे हम डैशबोर्ड पे क्लिक करवा देंगे। और अब हमें क्या करना पड़ेगा, रजिस्टर में भी वर्क करना पड़ेगा। हम जाएंगे रजिस्टर में, यहाँ पर हम दोबारा ओपन करेंगे, इंपोर्ट करेंगे ओएस को, और रजिस्टर में हमारे पास जो है साइन इन बटन था तो उस पर भी हम रीडायरेक्ट हो रहे थे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लॉगिन वाले में इसको डिलीट करेंगे, यहाँ पे करेंगे ओएस, और यहाँ पे हम कर देंगे सिस्टम। देन इसमें हम कमांड करेंगे रजिस्टर से, वो जो है किस पे होगा, साइन इन पे। तो वो क्या करेगा, यहाँ पे Python, और यहाँ पर हम लिख देंगे login डॉट पी वाई। और अब अगर हम रन करें तो यहाँ पे देखिए रजिस्टर सक्सेसफुली हो गया है। तो आप क्या कर सकते हैं, रजिस्टर सक्सेसफुल होने के बाद भी, मैसेज सक्सेस होने के बाद आप क्या कर सकते हैं, क्लियर कर दे। और यहाँ पर आप एक और चीज़ कर सकते हैं, यहाँ पर self dot root dot destroy कर दीजिए यहीं पर, या फिर आप क्या करें, सिंपल सेल्फ डॉट जो लॉगिन वाला विंडो है ना वो आप ओपन कर दीजिए। मतलब हमने जो है यहाँ पे अभी लॉगिन एक फंक्शन बनाया हुआ था, ये वाला, ये आप कॉल कर दीजिए जैसे ही रजिस्टर हो जाए, ताकि यूज़र को जो है खुद से ना रीडायरेक्ट होना पड़े लॉगिन बटन क्लिक करने पर, ये अपने आप ही कर देगा। तो इस तरीके से हमने जो है रजिस्टर भी वर्क कर लिया, लॉगिन भी कर लिया, और यहाँ पे डैशबोर्ड भी कर लिया। अब हम इसकी यार एक बार ना कंप्लीट वर्किंग देखते हैं। मैं जाता हूँ Python, यहाँ पे हम करते हैं लॉगिन, यहाँ पे हम करते हैं क्लिक। अब मैं यहाँ पर मान लीजिए जाता हूँ रजिस्टर न्यू पे, तो ये देखिए हमारा लॉग लॉगिन वाला जो है डिलीट हो गया और यहाँ पे रजिस्टर विंडो आ गया। अब मैं यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करूँ तो ये देखिए, अब अगर इस पर क्लिक करूँ तो ये कह रहा है ऑल फील्ड्स आर रिक्वायर्ड, तो रजिस्टर पे जाऊँ तो ये देखिए अब जितनी मर्जी बार आप जाइए आपका कोड नहीं एग्जिट होगा, मतलब रन जो है स्टॉप नहीं होगी। तो हम क्या करते हैं, साइन इन पे जाते हैं, लॉगिन करते हैं। हमने एडमिन रखा था, admin at the rate Gmail dot com one two three, और करते हैं हम लॉगिन। ये देखिए वेलकम एडमिन आ गया, ठीक है। और इस तरीके से हम जो है डैशबोर्ड पे आ गए हैं, तो बहुत ही सही हो गया है। तो ऑलमोस्ट हमारा काम हो गया है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे लॉगआउट पे जाएंगे दोबारा से, और यहाँ पे ये जो है लॉगिन पेज पे ये जो हमने क्लॉक सीखा था अपनी पुरानी वीडियो में, उसी वीडियो में हम क्या करेंगे, वीडियो से मतलब उसी वीडियो के कोड को हम कॉपी करेंगे और अपने डैशबोर्ड पे लगाएंगे। हम क्या करेंगे, लॉगिन पेज पे जाएंगे और यहाँ पर हम यहाँ पर जाएंगे टॉप पर, जहाँ पर हमने ये विजेट्स डिफाइन किए होंगे। तो मैं चेक कर लेता हूँ, यहाँ पर हमने जो है एक क्लॉक नेम से कमेंट दिया था, तो मैं इसको कंट्रोल को कॉपी करूँगा और इसकी वर्किंग फंक्शन को भी कॉपी करूँगा और चला जाऊँगा अपने डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आकर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फूटर से पहले यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। पेस्ट करने के बाद मैं क्या करूँगा, इस वर्किंग वाले को भी मैं कॉपी करूँगा। मैं लॉगिन में जाऊँगा, वर्किंग फंक्शन सर्च करूँगा, तो वर्किंग फंक्शन मेरे पास, तो जी हाँ फ्रेंड ये रहा। तो मैं क्या करूँगा, इस वर्किंग फंक्शन को कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी, और यहाँ पे मैं चला जाऊँगा डैशबोर्ड में और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पहले तो यार यहाँ पे मैंने कमेंट नहीं दिया था इनिशियल में, तो मैं इसको कमेंट दे देता हूँ ऐसे, और यहाँ पर अब मैं पेस्ट कर दूँगा वर्किंग को, ठीक है। अब यहाँ पे आ रहा है डेट टाइम का एरर, तो मैं दोबारा जाऊँगा लॉगिन में, सबसे टॉप पे जाऊँगा। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये जो डेट टाइम है ना इसको इंपोर्ट कर दूँगा और टाइम को भी इंपोर्ट कर लूँगा, मैथ को भी इंपोर्ट करूँगा, या तो मैं क्या करता हूँ कंप्लीट को इंपोर्ट कर लेता हूँ दोबारा से और जाता हूँ डैशबोर्ड में, ताकि मेरे को किसी भी तरह का एरर ना आए। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको क्लास के ऊपर एक बार दोबारा से इंपोर्ट कर देते हैं और इससे किसी भी तरह का एरर तो नहीं आएगा। हम क्या करेंगे, सिंपल इसको इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। और अब अगर मैं इस डैशबोर्ड को चेक करूँ, मैं करूँ Python और करूँ डैशबोर्ड, तो इसने मुझे किसी तरह का एरर दे दिया। Let me check कि यार ये एरर कैसा है। तो ये एरर आया है R M S has no attribute clock image. Okay, तो अब ये क्लॉक इमेज कहाँ पे एरर आया, एक बार मुझे लिंक मतलब लाइन देख लेना चाहिए था। तो यहाँ पर हमारे पास लाइन है 74, तो let me check कि 74 लाइन पे क्या एरर है। तो यहाँ पर ये जो है एरर ये रहा। तो यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन है जिसमें हम ये चीज़ें पास कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लॉगिन के पेज पे जाएंगे और नीचे जाएंगे, देखेंगे कोई क्लॉक इमेज के नेम से हमने फंक्शन बनाया है कि नहीं बनाया। लॉगिन, और ये देखिए, जी हाँ फ्रेंड, हमने जो है ये फंक्शन को भी हमें कॉपी करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को कंप्लीट को कॉपी करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल सी करेंगे और then हम जाएंगे डैशबोर्ड में और यहाँ पर हमने जो है इस फंक्शन के बाद ये जो वर्किंग फंक्शन है उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको एंटर करके पेस्ट कर देंगे। Then अब कंट्रोल एस करके हम सेव करके अब अगर इसको हम रन करें तो ये देखिए हमारा जो है क्लॉक यहाँ पे आ गया। अब हमें जो है इसकी प्लेसिंग करनी है, तो मैं क्या करूँगा, इसकी प्लेसिंग चेक करूँगा। तो इसकी प्लेसिंग के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये जो हमने क्लॉक वाला विजेट्स है इसको यार मैं थोड़ा नीचे कर लेता हूँ। यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स को डिफाइन करेंगे। तो मैं एक्स कहाँ से देना चाहता हूँ, तो मैं एक्स देख लेता हूँ यहाँ पे हमें कहाँ से सही होगा। तो एक्स मैं दे देता हूँ 10 और वाई मैं दे देता हूँ 180 और हाइट मैं देख लेता हूँ इसकी 450 ही एक बार चेक करके देखता हूँ, या फिर मैं इसको चेंज करके देखता हूँ, या फिर इसको हम एज it is run रख के देखते हैं और एक बार रन करके देखते हैं और फिर हम इसको चेंज कर लेंगे। तो जी हाँ फ्रेंड, ये देखिए हमारा जो है यार बिल्कुल क्लॉक अच्छे से यहाँ पर आ गया है और वर्किंग भी बिल्कुल परफेक्ट हो रही है। तो हमारा ऑलमोस्ट काम हो गया है। तो यहाँ पे आप देखिए अगर मैं लॉग आउट करता हूँ तो ये देखिए हम Login वाले पे आ गए हैं और अगर मैं Login करता हूँ, मैं जाता हूँ एडमिन, उसके बाद मुझे यहाँ पे जाना पड़ेगा at the rate Gmail dot com one two three, login करता हूँ तो ये देखिए डैशबोर्ड पे आ गया। तो ऑलमोस्ट हमारा सारा कंप्लीट प्रोजेक्ट हो गया। तो अब हमारा जो रहता है ये तीन जो फील्ड्स हैं इनको भी हमने अपडेट करना है। तो हम क्या करते हैं, जल्दी से इनको भी अपडेट कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, इसको क्लोज करेंगे और यहाँ पे जाएंगे नीचे, यहाँ पे एक वर्किंग के ऊपर फंक्शन बनाएंगे, यहाँ पे डेफ, यहाँ पे हम करेंगे अपडेट, अपडेट कर देंगे डिटेल्स, ठीक है, और यहाँ पे सेल्फ पास कर देंगे। और मैं क्या करूँगा, सबसे पहले नीचे जाऊँगा, I guess हमने यहाँ पे कोई भी कनेक्शन नहीं बनाया था, ठीक है। तो मैं किसी भी Python फाइल में जाता हूँ और वहाँ से यार कनेक्शन को फैच करता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं करता हूँ यार इस कोर्स फंक्शन में जाता हूँ और यहाँ पर कोर्स में जाकर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कोई शो वाला हमारे पास फंक्शन होगा उसको हम फैच करेंगे। हम जाएंगे शो वाले कोई फंक्शन में, तो जी हाँ फ्रेंड ये रहा शो वाला, ठीक है। तो इसको हम कंट्रोल सी से कंप्लीट कॉपी करेंगे और चले जाएंगे अपने डैशबोर्ड में, देन यहाँ पे आके हम पेस्ट कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम यहाँ पे करेंगे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कोर्स, बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे हम कर देंगे सी आर कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम कर देंगे फेच ऑल, देन इसको हम करते हैं डिलीट, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप अगर ऊपर जाके देखें तो हमने ये यार इनिशियल में लेबल डिफाइन किए थे और इसको सेल्फ से डिफाइन किए थे। तो हम इन सेल्फ की जो टेक्स्ट है उसी को हम जो है कन्फिग करेंगे। हम क्या करेंगे, सिंपल जाएंगे नीचे, हम करेंगे सेल्फ डॉट लेबल और यहाँ पे कर देंगे कोर्स और कन्फिग कर देंगे, ठीक है। मैं इसको कन्फिग पे क्लिक करूँगा, इसके टेक्स्ट प्रॉपर्टी में मैं क्या देना चाहता हूँ, टोटल, मैं देना चाहता हूँ टोटल, और यहाँ पे मैं कर दूँगा कोर्स, टोटल कोर्सेज, ठीक है, और स्लैश एन, और यहाँ पे मैं एफ स्ट्रिंग यूज़ करूँगा। मैं क्या करूँगा, एफ स्ट्रिंग यूज़ करूँगा और एस टी आर कर दूँगा यहाँ पे लेंथ, और लेंथ कितनी होगी यहाँ पे, किस चीज़ की लेंथ होगी, ये होगी सी आर, ठीक है। जितनी भी हमारी फैच ऑल करके यहाँ पे जितनी भी लिस्ट आ रही हैं तो वो सी आर में चली जाएंगी, ठीक है। अब सी आर की लेंथ कितनी होगी वो हमारे यहाँ पे कन्फिग हो जाएगी। अब अगर मैं इसको कंट्रोल सेव करके मैं क्या करूँगा, इसको रन करूँगा, बट उससे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं ऐसा करता हूँ, एक बार इसको रन करके दिखाता हूँ पहले आपको, फिर मैं आपको समझाता हूँ। मैं यहाँ पे करूँगा सेल्फ डॉट अपडेट डिटेल्स को रन करता हूँ और मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसको करता हूँ रन। तो ये देखिए यार हमारे पास टोटल कोर्सेज हैं, कोर्सेज हैं थ्री। तो यहाँ पे मैं अगर कोर्सेज पे क्लिक भी करूँ ना तो ये देखिए हमारे पास थ्री कोर्सेज हैं। अब अगर मैं इसको जाऊँ और इसको करूँ डिलीट, इसको करूँ येस, ये देखिए कोर्सेज डिलीटेड सक्सेसफुली, बट यहाँ पे हमें थ्री दिख रहा है। मैं चाहता हूँ कि यार ये ना ऑटोमेटिक चलता रहे, जैसे हमारा ये क्लॉक चल रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, या तो हम वाइल यूज़ कर सकते हैं या तो हम क्या करेंगे एक दूसरा मेथड यूज़ करेंगे। वाइल से क्या होगा कि हमारा सिर्फ यही कोड चलता रहेगा, मैं चाहता हूँ ये बैकएंड में चलता रहे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सेल्फ डॉट लेबल करूँगा और किसी एक को मैं कर दूँगा आफ्टर डिफाइन कर दूँगा। आफ्टर के बाद मैं चाहता हूँ कि यार ये कितने मिली सेकंड के बाद चलता रहे, मैं चाहता हूँ दो सौ मिली सेकंड, इट मीन्स दो सेकंड के बाद मेरा ये वाला फंक्शन जो है कॉल होता रहे। और ये कौन सा फंक्शन होगा, अपडेट डिटेल्स वाला, ठीक है। अब अगर मैं इसको रन करूँ तो ये देखिए अब अगर मैं जाऊँ यहाँ पर, मैं एक न्यू कोर्स ऐड करता हूँ, मान लीजिए एक्स वाई जेड, और मैं सेव करूँ, ये देखिए रिकॉर्ड एडिट सक्सेसफुली, इसको मैं करूँ क्लोज, तो ये देखिए अब हमारे पास टू, मतलब पहले टू था, अब ऑटोमेटिक यहाँ पे थ्री आ गया। तो इस तरीके से हमारा जो है बैकएंड में जो है कोड अच्छे से रन कर रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसी तरीके से जैसे हमने ये कोर्स को फैच किया, हम इसी तरीके से इसको कंट्रोल सी करेंगे, इसको एंटर कर देंगे, देन यहाँ पे कंट्रोल वी और यहाँ पे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, ये हो जाएगा हमारा स्टूडेंट्स, ठीक है, स्टूडेंट हम कर देंगे, और यहाँ पे हो जाएगा टोटल स्टूडेंट्स, और देन यहाँ पर लेबल कोर्स ना होकर ये हो जाएगा लेबल स्टूडेंट। देन इसको हम कॉपी करेंगे और कंट्रोल वी, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम रिजल्ट, और देन यहाँ पर हम कर देंगे इसको सिंपल रिजल्ट्स। और इस बार जो है यहाँ पर ये सी आर ना होकर, आई गेस एक बार हम सी आर ही रहने देते क्योंकि हम बार बार इसको रिफ्रेश करके एक सी आर में डाल रहे हैं। तो लेट मी चेक, यहाँ पर हम क्या कर देंगे, इसको कर देंगे रिजल्ट, लेबल रिजल्ट, और ये सारे लेबल जो हैं वही हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखिए ये सारे लेबल्स हमने ऑलरेडी डिफाइन करके रखा है, लेबल कोर्स रखा है, लेबल स्टूडेंट, लेबल रिजल्ट। अब अगर इसको हम करें रन, तो ये देखिए यार हमारे पास टोटल रिजल्ट वन है, टोटल स्टूडेंट वन है, टू है और ये थ्री है। बट मैं चाहता हूँ ये बिल्कुल साथ में ना होके ना ये आए, ये आए हमारे पास स्लैश एन करके, देन यहाँ पे भी स्लैश एन और यहाँ पर भी हमारे पास स्लैश एन। और अब अगर इसको हम रन करें तो देखिए फ्रेंड हमारा कंप्लीट फ्रेंड हमने प्रोजेक्ट टोटली बना लिया है, बिल्कुल ही अच्छे से हमारा ये चल रहा है। अब अगर मैं जाऊँ यहाँ पे रिजल्ट पे, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले मैं स्टूडेंट देख लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास है स्टूडेंट वन ज़ीरो टू, तो हम जाते हैं व्यू स्टूडेंट में, यहाँ पे जाते हैं वन ज़ीरो टू करते हैं, सर्च करते हैं और इसको हम करते हैं डिलीट। यहाँ पे हम डिलीट करते हैं, रिकॉर्ड डिलीट सक्सेसफुली। यहाँ पे हम जाते हैं तो ये देखिए यार बिल्कुल ही अच्छे से वर्क कर रहा है और किसी भी तरह का हमें इशू नहीं आ रहा है। अब अगर मैं लॉगआउट पे क्लिक करूँ, यहाँ पे मैं येस करूँ तो हमारी जो है डैशबोर्ड डिलीट होगी और यहाँ पे हमारे पास लॉगिन पे आ गया। अब अगर मुझे रजिस्टर न्यू पे जाना है, मैं रजिस्टर न्यू पे क्लिक करूँ तो ये देखिए रजिस्टर न्यू पे आ गया है। तो और रजिस्टर से हम अगर साइन इन पे जाना चाहें तो साइन इन भी आ गया। अब मैं चाहता हूँ यार एडमिन का ना जो पासवर्ड है वो चेंज हो जाए, तो मैं क्या करूँगा जी मेल डॉट कॉम और यहाँ पे मैं जाता हूँ फॉरगेट पासवर्ड, मैं करता हूँ select pet name X Y Z और मैं करता हूँ one two three four five six, reset password करता हूँ। ये देखिए पासवर्ड हैज़ बीन रीसेटेड। और अब अगर मैं क्लिक करूँ admin at the rate Gmail dot com one two three करूँ, लॉगिन करने की कोशिश करूँ तो ये देखिए इनवैलिड यूज़र नेम, बट अगर फोर फाइव सिक्स करता हूँ तो ये देखिए वेलकम एडमिन, और यार बिल्कुल ही परफेक्ट हमारा जो है कोड चल रहा है और हमें किसी भी तरह का इशू नहीं आया। तो आई होप फ्रेंड आपको ये कंप्लीट प्रोजेक्ट अच्छा लगा होगा, और यार एक लाइक ज़रूर करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये कंप्लीट ट्यूटोरियल कैसा लगा। मुझे पता है फ्रेंड मैंने जो है यहाँ पे लॉगिन और लॉगआउट वाला जो है ऑलरेडी बना के रखा था, तो मैंने सोचा क्यों मैं दोबारा इनिशियल से सारी चीज़ें बताऊँ। तो आप जो है सिंपली उस प्रोजेक्ट को असेस कर लेंगे, जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा और वहाँ पे प्लेलिस्ट में भी दे दूंगा। तो उसी को मैंने सिर्फ क्या किया है, री मॉडिफाई किया है और कुछ नहीं किया है। कैसे हमने उसकी प्लेसिंग करनी है, कैसे उसमें डेटाबेस बनाना है, यही सारी चीज़ें की हैं, कनेक्शन उसके रीचेंज किए हैं और कुछ नहीं किया है। तो आई होप फ्रेंड आपको ये कंप्लीट प्रोजेक्ट जो है सीरीज़ अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं फ्रेंड किसी और प्रोजेक्ट में किसी और सीरीज़ के साथ। Thanks for watching this friend and stay tuned.